दोस्तों कुछ दिन पहले जहां इसरों ने अंतरिक्ष में चंदरायान तीन लॉंच करके इतिहास रच दिया था, तो आज नासा ने पृत्वी जैसे साथ ग्रहों की खोज करके एक नया इतिहास रच दिया है। ये वीडियो बहुत ही ज्यादा इंट्रेस्टिंग होने वाली है, तो देखते रहे डिसकवर वल्ट। नासा ने बताया कि इन प्लैनेट में से तीन प्लैनेट हैबिटेबल जोन में हैं, यानि इनकी सर आफिस पर पानी हो सकता है। वैग्यानिकों के मुताबिक ये सभी प्लेनेट अपने छोटे स्टार ट्रेपिस्ट वन का चक्कर लगाते हैं ट्रेपिस्ट वन हमारे जुपिटर ग्रह से थोड़ा ही बढ़ा है और इसकी रोशनी हमारे सूरज से 200 गुना कम है उनके मुताबिक जब सूरज का इंधन खत्म हो जाएगा तब हमारी प्रित्वी खत्म हो जाएगी लेकिन तब भी ये सोलर सिस्टम मौझूद रहेगा क्योंकि उनके सूरज टाइपिस्ट वन में हाइड्रोजन बहुत धीमी गती से जल रहा है यानि वह ब्रमांद की मौझूदा उम्र से 700 गुना ज्यादा चलेगा जो की जीवन डेवलप करने के लिए काफी है साइन्टिस्ट का कहना है कि जब भी सूरज के पास प्लैनेट की खोज कर रहे थे तब 2010 में ट्रेपिस्ट वन स्टार का पता चला था और तब से उस पर नजर रखी जा रही थी नासा की टीम को लीड कर रहे डॉक्टर क्रिस कूपवी ने कहा इस खोज से यह साबित हो गया है कि इस ब्रमान्द में हमारी धर्ती के अलावा कहीं न कहीं जीवन जरूर है उनके मुताबिक खोजे गए साथ ग्रहों में से तीन ग्रहों की साल चार चेह और नौ दिन के हैं यानि ये तीनों प्लैनेट अपने सूरज ट्रपिस्ट वन का चक्कर चार चेह और नौ दिन में पूरा करते हैं और ये तीनों प्लैनेट से हलकी हैं उनके मुताबिक इसे साइंस की फील्ड में सदी की सबसे बड़ी खोजों में गिना जाएगा ये सोलर सिस्टम प्रित्वी से 49 प्रकाश वर्ष दूर है यानि 378 लाख करोड किलोमीटर की दूरी पर है खगोलवेदों का कहना है कि साथ ग्रहों वाले सौरमंडल का पहले भी पता लगाया जा चुका है लेकिन ये पहली बार है जब प्रित्वी के आकार वाले इतने ग्रहों वाले सौरमंडल का पता चला है Belgium University of Leeds के एक लेखक Michael Gilliland का कहना है कि ये सारे ग्रह एक दूसरे के करीब है साथ ही ये सातों ग्रह अपने तारों से काफी नजडीक स्थित है और इनकी स्थिती जूपिटर के आसपास मौजू चंद्रमाव से काफी मिलती है दोस्तों शोध का अगला चरण शुरू हो चुका है इसमें वेग्यानिक ऑक्सीजन और मिथिन जैसे महत्वपून गैसों की खोज कर रही है इससे ग्रहों की सतह पर हो रही हल्चल और बदलाव के बारे में सबूत मिल सकते हैं और साइन्टिस्ट को इन ग्रहों पर जीवन का पता लगाने में करीब एक दशक लग सकता है दोस्तों अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो उसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ इसको शेर करें साथ ही हमारे चैनल डिस्कवर वर्ल्ड को सब्सक्राइब भी करें थैंक यू दोस्तों